नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर प्रतीक श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं Digiana Vishesh। भारत में, भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी का अभूतपूर्व सम्मेलन हुआ। पिछले एक वर्ष में दिल्ली के अभिजात गलियारे से बाहर निकलकर जी ट्वेंटी की बैठकें Madhya Pradesh और देश के अन्य मझोले शहरों में हुई है। इन बैठकों से जो संदेश गया है वो ये भी गया है कि कूटनीति जो है अब केवल विदेश विभाग का मसला नहीं है, बल्कि आम जनता का भी इससे सारोकार है। और जिस तरह से जी ट्वेंटी का समापन सम्मेलन दिल्ली में हुआ, जिसमें उनतीस देशों के राष्ट्राध्यक्ष आए, कई अंतर्राष्ट्रीय संगठन आए और इस तरह से लगभग तैंतालीस अंतर्राष्ट्रीय दलों ने विचार मंथन किया और एक साझा दिल्ली घोषणा पत्र बनाया, जिसकी अंतर्राष्ट्रीय मंच पर सराहना हो रही है और उसका पूरा श्रेय भारत और नरेंद्र मोदी को दिया जा रहा है। रूस और यूक्रेन के विवाद के चलते, चीन और जापान के विवाद के चलते, पश्चिम और रूस के विवाद के चलते ये बहुत मुश्किल था कि एक सर्वसम्मति का निर्माण होता, लेकिन भारत की अगुवाई में भारी भारी मशक्कत के बाद एक सर्वसम्मत घोषणा पत्र जारी करने में जी ट्वेंटी को सफलता मिली है और इसका क्रेडिट, इसका श्रेय निश्चित रूप से भारत के बहुत ही काबिल विदेश मंत्री एस जयशंकर और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को है। लेकिन जी ट्वेंटी का केवल अंतर्राष्ट्रीय महत्व नहीं है, जी ट्वेंटी का राष्ट्रीय महत्व भी है और भारत की अर्थव्यवस्था को इस सम्मेलन ने कई गुना आगे ले जा दिया है। भारत में न केवल पर्यटन के अवसर बढ़ेंगे, न केवल अंतर्राष्ट्रीय मंच पर भारत की उपस्थिति को गरिमामय सम्मान मिलेगा, न केवल भारत की एक वैश्विक पहचान बनी है और न केवल अब भारत अंतर्राष्ट्रीय शक्ति बन गया है और भारत ने जी ट्वेंटी के माध्यम से ये संदेश दे दिया है कि अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कोई भी फैसला भारत के बिना, भारत की सहमति के बिना नहीं हो पाएगा। ये हमारी एक नई ताकत है और अब भारत विश्व की एक नई ताकत बन गया है। इसी तमाम मुद्दों पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अंतर्राष्ट्रीय अर्थशास्त्री डॉक्टर जयंतीलाल भंडारी। अनेक पुस्तकों के वे लेखक हैं। लगभग हर सप्ताह देश भर की राष्ट्रीय पत्र पत्रिकाओं में उनके लेख छपते रहते हैं। आर्थिक विषयों के वे जानकार हैं, लेकिन आर्थिक विषयों के साथ साथ वो अंतर्राष्ट्रीय विषयों पर भी अपनी कलम चलाते रहते हैं। भंडारी जी से हम सबसे पहले ये जानना चाहेंगे कि जी ट्वेंटी का जो सम्मेलन हुआ है और भारत ने साल भर इसकी अध्यक्षता की है और अनेक देशों में, अनेक दे, देश के अनेक शहरों में लगभग एक सौ पच्चीस देशों के जो दल आते रहे हैं, उस सबको वो किस तरह से देखते हैं। डॉक्टर भंडारी, आपका स्वागत। और स्वागत के बाद मेरा पहला प्रश्न ये कीजिए, जी ट्वेंटी का जो सम्मेलन हुआ है उसको आप किस तरह से देखते हैं?
निश्चित रूप से 1 जनवरी 2023 से भारत ने जी ट्वेंटी की जो अध्यक्षता ली और उसके बाद से अभी 9-10 सितंबर को जो शिखर सम्मेलन हुआ है, ये सारा आकलन यदि हम करें तो ये कह सकते हैं कि जी ट्वेंटी भारत के विकास के लिए गेम चेंजर दिखाई दे रहा है। ये गेम चेंजर इसलिए कि दशकों में हम जो धीमी गति से आगे बढ़ते वो एक जी ट्वेंटी के माध्यम से संभव दिखाई दे रहा है। खास बात ये कि जी ट्वेंटी के माध्यम से भारत चाइना प्लस वन की रणनीति के तहत दुनिया का नया वैश्विक आपूर्ति करने वाला देश बनकर उभरा है।
ये चाइना प्लस वन ये क्या है?
चाइना प्लस वन एक ऐसी रणनीति है जिसमें ये माना जाता है कि अभी पूरी दुनिया में जो वैश्विक आपूर्ति होती है दुनिया के विभिन्न देशों को, वो प्रमुखतः चीन के द्वारा ही होती है और चीन मात्र मेड इन चाइना भी उसमें जुड़ा हुआ है और विभिन्न वस्तुओं की आपूर्ति के लिए चीन है।
मेड इन चाइना,
लेकिन इसके माध्यम से और ख़ास तौर से भारत और अमेरिका के बीच में जो पहले दिन वार्ता हुई उसमें यह कहा गया कि क्वाड के माध्यम से, क्वाड एक ऐसा संगठन है जिसमें भारत है, जिसमें अमेरिका है, जिसमें जापान है और ऑस्ट्रेलिया है। चार देशों का एक महत्वपूर्ण संगठन जो इस बात के लिए आगे बढ़ रहे हैं कि चीन की आर्थिक और जो कूटनीतिक ताकत है उसका मुकाबला कैसे किया जाए, और उस क्वाड ने यह कहा है कि अब भारत नया वैश्विक आपूर्ति बनेगा। दूसरी बात जो सबसे महत्वपूर्ण इस जी ट्वेंटी से उभर के सामने आई है वो भारत मध्य पूर्व और यूरोप का एक नया आर्थिक गलियारा बनेगा। ये गलियारा रेल मार्ग और जल मार्ग के माध्यम से दुनिया के अधिकांश देशों को अपनी सीमाओं में लेगा और इसके माध्यम से चीन का जो गलियारा है जिसे बी आर आर के रूप में जाना जाता है उसका एक बहुत बड़ा जवाब है। वो दुनिया ये कह रही है कि ये जो नया आर्थिक गलियारा भारत, मध्य पूर्व और यूरोप और अमेरिका के द्वारा बनाया जा रहा है, यह भारत के निर्यात बढ़ा देगा, इसके माध्यम से भारत का वैश्विक व्यापार बढ़ेगा और इससे उत्पादन लागत घट जाएगी। आज भारत यदि चीन से पीछे है, चीन से टक्कर में बहुत पीछे है, तो उसका कारण है हमारी उत्पादन लागत।
क्योंकि हमारे यहाँ श्रम महँगा है और चीन में श्रम सस्ता है, लेबर सस्ता है, और चीन की क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट नहीं है, हमारे क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट है।
लेकिन श्रम नहीं, बिल्कुल जी जी, दोनों बातें हैं कि अब श्रम लागत के हिसाब से भी इस जी ट्वेंटी में ये समझौता हुआ है कि भारत के अंदर जो डिजिटल कुशलता है उसको बढ़ाया जाएगा तो हमारी श्रम लागत घटेगी। दूसरी जो बड़ी बात इस जी ट्वेंटी से उभर के आई है कि जो नया आर्थिक गलियारा है इससे हमारी जो निर्यात है वो बढ़ेंगे, उत्पादन लागत हमारी घट जाएगी। अभी जो उत्पादन लागत होती है उसका एक मुख्य आधार जो होता है वो परिवहन लागत होता है, और ये जो नया आर्थिक गलियारा है ये भी बहुत बड़ा गेम चेंजर होगा। तीसरी बड़ी बात जो इस सम्मेलन के माध्यम से भारत के आर्थिक हित में है, वो भारत ने दुनिया के अफ्रीकी संघ, अफ्रीकी यूनियन को जी ट्वेंटी का नया सदस्य बना दिया। और स्थिति ये है कि कल तक हम कहते थे जी ट्वेंटी, अब ग्यारह सितंबर से कहा जा रहा है G twenty one, G twenty one, एक, एक देश एक संगठन, अफ्रीकी यूनियन को एक यूनिट माना गया।
जी seventy five. अच्छा, अफ्रीकी देश अलग है, एक यूनिट मान, जबकि उसमें पचपन देश है।
पचपन देश हैं अफ्रीकी संघ के, जो पचपन देश हैं उसके एक आर्थिक आधार हम देखें कि वहाँ की अर्थव्यवस्था में जो पचहत्तर फीसदी दबदबा है वो चीन का है। लेकिन ये जो एक खुशी की खबर है पूरे अफ्रीकी पचपन देशों के लिए, अब भारत ने उनको जी ट्वेंटी वन का मेंबर बना दिया है और वे इतने खुश हैं कि इस सम्मेलन में उनने कहा कि वे भारत से अधिक आयात करेंगे, वे भारत के वैश्विक व्यापार को अपना व्यापार मानेंगे। तो ये एक महत्वपूर्ण बात, अफ्रीकी संघ में भारत का प्रवेश होगा। दुनिया के अधिकांश देश अब भारत से नज़दीक रूप से वैश्विक व्यापार के लिए जुड़ेंगे। और जैसा आपने कहा कि इसमें उनतीस देशों के राष्ट्र प्रमुख आए, आज तक ऐसा कोई जी ट्वेंटी सम्मेलन नहीं हुआ कि इतने अधिक देशों के राष्ट्र प्रमुख आए हों। और साथ में दुनिया की चौदह बड़ी अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं हैं जिसमें विश्व बैंक भी है, I M F international monetary fund, वे भी आए।
हालांकि हालांकि ये ये कहा जा रहा है कि रूस के राष्ट्रपति पुतिन नहीं आए और चीन के राष्ट्रपति नहीं आए,
ये एक बड़ी कमी जी ट्वेंटी में सामने दिखाई दी, पर इनके उनके इसके बीच में जो राजनीतिक और कूटनीतिक कारण है वे सामने हैं। चीन क्यों नहीं आया वो भी सामने है, रूस क्यों नहीं आया वो भी सामने है, लेकिन इसके बावजूद दो देशों के राष्ट्र प्रमुख नहीं आए।
लेकिन उनका प्रतिनिधिमंडल था।
सबसे खास बात ये, उनके जो दूसरे क्रम पे जो उनके राष्ट्र प्रमुख होते हैं वो दोनों देशों के राष्ट्र प्रमुख थे। और इससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात कि पहली बार सर्वानुमति से जी ट्वेंटी का घोषणा पत्र लागू हुआ। पूरी दुनिया आश्चर्य के साथ देख रही है कि दो विरोधी ताकतें थी, अमेरिका से जुड़ी हुई ताकतें, रूस और चीन से जुड़ी हुई ताकतें, लेकिन फिर भी एक घोषणा पत्र बना है सर्वसम्मति से। ये पूरी दुनिया में भारत का जयघोष हो रहा है। और जयघोष एक अलग बात है, लेकिन हमारी जो आर्थिक ताकत उभर कर दिखाई दे रही है वो पूरी दुनिया में अनुभव की जा रही है। दुनिया के अर्थ विशेषज्ञ कह रहे हैं कि अब भारत के अंदर विदेशी पर्यटक तेजी से आएंगे और आए भी हैं।
और मैं यहाँ यहाँ आपसे जानना चाहता हूँ, आपने दो तीन एक विस्तार से आपने अपना कथन दिया। आपने कहा कि हम चीन प्लस वन, हम आपूर्ति, अब चीन के साथ साथ हमारी आपूर्ति बढ़ेगी, हम आपूर्ति देश हो गए हैं। आपने कहा कि हमने पचपन अफ्रीकी देशों को हमारा निर्यात बढ़ेगा, उनको हमने अपने साथ जोड़ लिया है। और आपने कहा कि एक भारत एक विश्व की महाशक्ति के रूप में उभर रहा है। मैं आपकी तीनों बातों से इत्तेफाक रखता हूँ और मैं ये जानना चाहता हूँ कि चीन प्लस वन की रणनीति के कारण, आर्थिक गलियारे बढ़ने के कारण और ये अफ्रीकी देशों को जोड़ने के कारण क्या जो निर्यात बढ़ेगा उससे हमारे देश के रोज़गार पर, क्योंकि हम अभी बेरोज़गारी से जूझ रहे हैं, बहुत बड़ा हमारा संकट है, बेरोज़गारी की दर हमारे लिए चिंता का विषय बनी हुई है, क्या हमारे देश की बेरोज़गारी कम करने में हमको मदद मिलेगी?
निश्चित रूप से बेरोजगारी देश की एक बड़ी चिंता है। अभी दो दिन पहले भारत सरकार ने श्रम मंत्रालय ने जो आंकड़े दिए हैं कि देश में अभी जो बेरोजगारी की दर है आठ फीसदी है और वो वास्तव में चिंताजनक है। लेकिन जी ट्वेंटी के माध्यम से जिस तरह से देश में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर आगे बढ़ेगा, जिस तरह से देश का वैश्विक व्यापार बढ़ेगा, तीनों बात।
अभी जो तिमाही की रिपोर्ट आई है उसमें मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर ने कमज़ोर प्रदर्शन किया है।
मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर एक क्वार्टरली रिपोर्ट है, लेकिन अब जी ट्वेंटी के बाद में ये संभावना है कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर बहुत तेज़ी से बढ़ेगा, क्योंकि दुनिया के जिन बड़े देशों के साथ इसमें द्विपक्षीय वार्ताएं हुई है, अमेरिका के साथ में, ब्रिटेन के साथ में, सऊदी अरब और सऊदी अरब के साथ में यूएई, चार देशों के साथ में बहुत बड़ी कारोबार से संबंधित वार्ताएं हुई हैं। तो ये भी भारत का एक उजला पक्ष है और इनसे निर्यात और वैश्विक व्यापार बढ़ेंगे। और ख़ासतौर से हमारा फार्मेसी सेक्टर जो ये समझौते हुए हैं उससे फार्मेसी सेक्टर और तेज़ी से बढ़ेगा और भारत फार्मा हब।
अभी हमारा फार्मे अभी हमारा फार्मेसी सेक्टर जो है वो बहुत कुछ चीन से निर्भर है। ज़्यादातर रॉ मटेरियल जो आता है, लगभग नब्बे प्रतिशत रॉ मटेरियल जो है वो हमारा चीन से आता है। तो अभी अगर हम चीन से झगड़ लें तो हमारे यहाँ तो दवाइयों का आपूर्ति गड़बड़ा जाएगी। तो ऐसी स्थिति में जो आप बात कर रहे हैं फार्मेसी सेक्टर में, क्या हम फार्मेसी सेक्टर में आत्मनिर्भर हो पाएंगे, स्वावलंबन हमारा बढ़ पाएगा?
बहुत बहुत अच्छा प्रश्न है प्रतीक जी। यदि हम हमारे फार्मा सेक्टर को देखें इस समय, तो हमारे फार्मा सेक्टर का जो आकार है वो है पचास अरब डॉलर फार्मा सेक्टर का। अब पचास अरब डॉलर का जो फार्मा सेक्टर है उसके बारे में ये कहा गया जी ट्वेंटी के बाद में दुनिया के बड़े देशों से जो फार्मा से जुड़े हुए मल्टीनेशनल्स हैं उनने ये कहा कि जिस तेज़ी से अब फार्मा सेक्टर बढ़ेगा उससे दो हज़ार तीस तक भारत के फार्मा सेक्टर का जो आकार होगा वो एक सौ तीस अरब डॉलर का होगा, करीब ढाई गुना वृद्धि होगी। और दूसरी बात ये और कही गई है कि इस समय भारत का फार्मा सेक्टर का जो एक्सपोर्ट है वो पच्चीस अरब डॉलर का है, ये दो हज़ार तीस तक बढ़कर पचहत्तर अरब डॉलर का हो जाएगा। तो फार्मा सेक्टर बढ़ेगा। क्यों बढ़ेगा फार्मा सेक्टर? पहली बात, हमारे देश में फार्मा सेक्टर को आगे बढ़ाने में प्रोडक्शन लिंक स्कीम पी एल I लागू की है 2020 के बाद में। और अभी तक हम जो 90 फीसदी कच्चा माल जिसको बल्क ड्रग कहते थे वो चीन से मंगाते थे, जो हमारे केमिकल इंडस्ट्री में और फार्मा इंडस्ट्री में काम। पिछले दो सालों में हम 45 तरह के कच्चे माल जो दवाइयों में लगते हैं वे पीएलआई के माध्यम से बनाने लगे हैं। ये बहुत बड़ी ताकत है। तो चीन से जो हमारा आयात होता था कच्चे माल का, फार्मा इंडस्ट्री का, उसके अंदर बड़ी कमी आई है और 45 तरह के ड्रग्स हम बनाने लगे हैं।
तो क्या क्या हम चीन को जो चीन चीन अपने आप में बड़ी आर्थिक ताकत है और चीन अपनी आर्थिक ताकत का बेजा दुरुपयोग भी कर रहा है, वो हमने श्रीलंका में देखा, वो हमने नेपाल में देखा, वो हमने दूसरे देशों में देखा। लगभग लगभग वो कब्जा ही कर लेता, पूरा देश ही खरीद लेता। श्रीलंका उसका बहुत बदतरीन उदाहरण है, नेपाल भी उसका उदाहरण है। तो क्या हम चीन की आर्थिक शक्ति को चुनौती देने में सक्षम हुए हैं इस जी ट्वेंटी सम्मेलन के बाद?
निश्चित रूप से आपका ये प्रश्न देश के लाखों और करोड़ों लोगों का प्रश्न है कि क्या हम चीन को आर्थिक टक्कर दे पाएंगे। अभी थोड़ा सा सिनेरियो देखें हम, अभी चीन की जो जीडीपी है, सकल घरेलू उत्पाद है, वो हमसे पाँच गुना ज़्यादा है। चीन की प्रति व्यक्ति आय भी हमसे पाँच गुना ज़्यादा है, चीन का एक्सपोर्ट भी हमसे पाँच गुना ज़्यादा है। लेकिन अब जो स्थिति बनी है, यह स्थिति जी ट्वेंटी के बाद में बनी है, वो स्थिति यह है कि दुनिया के अधिकांश देश भारत को एक आर्थिक शक्ति के रूप में मदद देने के लिए तैयार हैं। ये जो नई परिभाषा बनी है उसमें खासतौर से दुनिया के विकसित देश America, Australia, Japan, Saudi Arab, UAE, ये भारत के साथ में आर्थिक विकास के लिए साथ के साथ, चीन के साथ में कल तक
हमें चीन के सामने खड़ा करना चाहते हैं कि ताकि हम उससे कॉम्पिटिट कर सकें और उसकी काट जो है वो भारत में देखी जा रही है।
बिल्कुल ये से प्रावधान भी किए गए हैं, ऐसी योजनाएं भी बनाई गई हैं। और सबसे जो खास बात यह है कि भारत के लिए पूरी दुनिया का एक सकारात्मक दृष्टिकोण आ, आ रहा है, क्योंकि कोविड उन्नीस के बाद भारत ने दुनिया के 150 से अधिक देशों को मदद की है कोरोना की दवाइयों की, और इस तरह की मदद अभी भी चल रही है। और ख़ास तौर से जो खाद्यान्न की चुनौती है, भारत में भी महंगाई चाहे बढ़ रही है, लेकिन फिर भी भारत दुनिया के कई देशों को अभी भी खाद्यान्न निर्यात भी कर रहा है। तो ये जो सकारात्मक पक्ष है वो दुनिया में बड़ी शक्तियाँ, खासतौर से अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया भारत के लिए, और अभी ब्रिटेन के भी बहुत इस तरह के प्रावधान बने हैं जो भारत को मदद करेंगे। तो निश्चित रूप से चीन को टक्कर दी जा सकेगी।
ऋषि सुनक ऋषि सुनक जो है वो भारतवंशी हैं, कमला हैरिस भारतवंशी हैं। क्या इन सब का लाभ संयोग कह लीजिए कि वो भारतवंशी है, उस वजह से हमको जी ट्वेंटी में मिला, कमला हैरिस की वजह से या ऋषि सुनक की वजह से?
निश्चित रूप से इस समय दुनिया के जो आठ राष्ट्र प्रमुख हैं, दुनिया के आठ बड़े देशों के, वे भारतवंशी हैं। दुनिया के 48 देशों के अंदर भारतवंशियों का राजनीति के अंदर बहुत प्रभुत्व है और इनका सहयोग भारत के लिए बढ़ता जा रहा है। प्रवासी और भारतवंशी भारत के लिए एक संपत्ति की तरह पूरी दुनिया भर में काम कर रहे हैं और अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों में देखें तो अजय बंगा विश्व बैंक के अध्यक्ष हैं, गोपी कृष्णन जो आईएमएफ के प्रेसिडेंट हैं, वो भी गीता गोपा भी वो भारत से जुड़ी हुई हैं।
गी, गीता गीता गोपीकृष्णन।
और ऐसी सारी अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों के अंदर जिनकी संख्या इस समय 22 है पूरी दुनिया में, वो भारत के लिए कहीं न कहीं सकारात्मक भूमिका के लिए आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे
मैं पर्यटन की बात करना चाहूँगा। जी ट्वेंटी हुआ और जो पहली बार ऐसा हुआ कि अब तक तो हम तो यही देखते आए थे, देखते देखते बड़े हुए कि जितने भी अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन होते हैं वो दिल्ली में होते हैं और दिल्ली के अंदर बैठ के होती हैं और वहीं से चले आते हैं। लेकिन पहली बार ये हुआ कि जयपुर में हुई है, उदयपुर में हुई है, गोवा में हुई है, कश्मीर श्रीनगर में हुई है, Indore में दो दो बार बैठकें हुई हैं, राष्ट्राध्यक्ष आ रहे हैं, विदेशी मेहमान आ रहे हैं, छप्पन दुकान पर जाकर जो है वो आलू पेटिस खा रहे हैं। तो ये ये क्या हमारे देश के जो पर्यटन है, और मैं तो कहता हूँ कि पर्यटन केवल घूमने फिरने का नहीं, पर्यटन एक उद्योग भी है और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा की अगर हम बात की जाए तो बहुत बड़ा कारोबार है, बहुत बड़ी संभावना है इसमें पर्यटन में। तो क्या जी ट्वेंटी की वजह से हमारे पर्यटन उद्योग को सहायता मिलेगी?
हैं। निश्चित रूप से जनवरी 2023 को जब भारत की मुट्ठियों में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता आई, तब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बात कही थी कि जी ट्वेंटी के माध्यम से पूरे देश के कोने-कोने से दुनिया को परिचित कराया जाएगा। और सचमुच अभी जनवरी से लगा के हम सितंबर तक देखें तो पूरी दुनिया में किसी जी ट्वेंटी सम्मेलन में ऐसा नहीं हुआ जैसा भारत में हुआ। थोड़े से हम आंकड़ों की तरफ देखें, देश के 60 शहरों में, पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण देश के 60 शहरों के अंदर 200 बैठकें की गई और 125 देशों के प्रतिनिधि जिनकी संख्या करीब 1 लाख से अधिक होती है, वे देश के कोने-कोने में गए। उन्होंने मेक इन इंडिया भी देखा, उन्होंने बहुत नज़दीकी से भारत के उन अनोखे पर्यटन स्थलों को भी देखा जिनकी जानकारी नहीं थी। और थोड़ी सी और हम बात करें कि कितना असर देखते देखते पड़ा, गए साल जनवरी से जून तक, 6 महीने के अंदर, जनवरी से जून तक 2022 में देश में 22 लाख विदेशी पर्यटक आए थे।
इस साल जनवरी से जून तक देश के अंदर तिरालीस, तिरालीस लाख, forty three lakh, more than, more than double पर्यटक आए हैं।
डबल हो गए, डबल से भी ज़्यादा, हाँ, लगभग डबल, लगभग डबल, लगभग डबल,
और जो पर्यटक आए हैं उनकी एक ही पंक्ति थी कि हमें जानकारी मिली है भारत के पर्यटन स्थलों के बारे में। और उद्योग की आपने बात करी, यदि एक विदेशी पर्यटक देश में आता है तो देश को 2 लाख रुपए की विदेशी मुद्रा मिलती है। तो विदेशी पर्यटन बढ़ने की पूरी संभावनाएं जी ट्वेंटी से बढ़ी है और निश्चित रूप से ये भी देश के विकास में भूमिका है।
और डायरेक्ट इनडायरेक्ट रोजगार पैदा होते हैं।
निश्चित रोजगार सबसे ज़्यादा यदि किसी क्षेत्र में बढ़ रहे हैं तो टूरिज्म में बढ़ रहे हैं। ये अनुमान लगाया गया है कि 2030 तक देश में 14 करोड़ रोजगार के अवसर टूरिज्म में निर्मित होंगे।
सर, विदेशी निवेश जी ट्वेंटी एक अंतर्राष्ट्रीय विषय है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे हैं, जलवायु पे बात हुई, सस्टेनेबल इकोनॉमी पर बात हुई, रूस पे यूक्रेन के जो संबंध है उस पर बात हुई, चीन को लेकर जापान की जो परेशानियां हैं जापान उस पर बात हुई, या यूरोप की जो परेशानियां रूस को लेकर हैं उस पर बात हुई। ये एक अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे हैं, लेकिन इसके अलावा आर्थिक पक्ष भी है जिस पर मैं आपके साथ चर्चा कर रहा हूं, क्योंकि आपका भी स्पेशल जोन जो है वो इकोनॉमिक्स है और मेरा भी वो है, तो हम उस पर ज़्यादा बात कर रहे हैं। क्या आ, विदेशी निवेश बढ़ाने में ये जी ट्वेंटी हमारे कामयाब होगा और एक हम जिसको कहना चाहिए कि लंबी छलांग हम लगाने की स्थिति में पहुंच गए?
प्रतीक जी, निसंदेह विदेशी निवेश आकर्षित करने में भारत के लिए जी ट्वेंटी एक गेम, गेम चेंजर दिखाई दे रहा है। थोड़े से आंकड़ों की तरफ हम फिर देखें, पिछले वर्ष 2022-23 में हमारे देश में 46 अरब डॉलर का एफडीआई विदेशी निवेश आया है। पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में भारत सबसे ज़्यादा विदेशी निवेश आकर्षित करने में 8वें क्रम पर रहा है पिछले साल। लेकिन जी ट्वेंटी के बाद में बहुत बड़ा गेम चेंज होने वाला है, क्योंकि दुनिया के राष्ट्र प्रमुखों के अलावा जो प्रतिनिधिमंडल आए उनका भारत में विश्वास बढ़ा है। उन्होंने भारत की डिजिटल इकोनॉमी को देखा है और इस डिजिटल इकोनॉमी को देखने के बाद नंदन नीलकेणी ने ये कहा, पूरी दुनिया के सामने कहा कि भारत ने 9 साल में अपनी डिजिटल पूंजी से वो कमाया है, वो इकट्ठा करा है जो वो 47 साल में कर पाता। विश्व बैंक ने कहा कि भारत ने 9 साल में डिजिटल पूंजी से 50 साल के बराबर अपनी ताकत को अर्जित कर लिया है, आर्थिक ताकत को। ये सभी ने देखा है। तो इससे विदेशी निवेश बढ़ेगा। और आप देखें कि हमारा शेयर बाजार नौ और दस तारीख को जब हमारा ये सम्मेलन हुआ, शिखर सम्मेलन, उसके बाद टॉप पे चले गया और एक रिकॉर्ड बना लिया, तो देश के निवेशकों का विश्वास बढ़ रहा है, विदेशी निवेशकों का भी विश्वास बढ़ रहा है और दुनिया के राष्ट्र प्रमुखों के साथ बिल्कुल
टॉप पे था। तो फिर सवाल ये आता है कि अभी तक हम विकासशील देश हैं, तो क्या ये हम माने, और आपका आकलन क्या कहता है? आपने अर्थशास्त्र की पूरी बारीकियों की बात करी, आंकड़ों की बात करी, निवेश की हमने बात कर ली, शेयर बाजार की बात कर ली, तो क्या आपको लगता है कि हमने, भारत ने जो अभी तक विकासशील देश है उसने विकसित देश बनने की दिशा में एक लंबी छलांग लगा ली?
निश्चित रूप से एक लंबी छलांग है विकसित देश बनने के लिए, लेकिन ये बड़ा चुनौतीपूर्ण काम है, सरल काम नहीं है। विश्व बैंक का कहना है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो एक बड़ा सपना रखा है दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को विकसित देश बनाने का, वो चुनौतीपूर्ण है और उसके लिए भारत को सात से आठ फीसदी विकास दर के साथ बढ़ना होगा, जो अपने आप में एक बहुत कठिन चुनौती है। लेकिन जी ट्वेंटी के बाद देश की मुट्ठी में जो आर्थिक शक्ति आई है, देश में जो निर्यात की संभावनाएं बढ़ी हैं, विदेशी निवेश बढ़ेगा और ख़ास तौर से जो नया आर्थिक गलियारा है, इन सब से वो ताकत मिलेगी कि हम सात से आठ फीसदी विकास दर से बढ़ेंगे। और एक बात और मैं आपको बता दूं कि जी ट्वेंटी सम्मेलन जब खत्म हो रहा था तो दुनिया के अधिकांश अर्थ विशेषज्ञ ये कहते हुए पाए गए कि भारत आज दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था है और ये दो हज़ार तीस तक तीसरी अर्थव्यवस्था बनने की संभावना रखता था, लेकिन जी ट्वेंटी के बाद में वो ताकत आई है
वो तो मोदी जी ने भी कह दिया है कि मोदी जी ने कह दिया कि तीसरी टर्म में आऊंगा तो तीसरी अर्थव्यवस्था बन जाएगी।
और दो हज़ार सत्ताईस तक भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था होगी।
पर मेरा सबसे, मेरा आखिरी सवाल आपसे, लेकिन ये लास्ट बट not least, मेरा आखिरी सवाल और मैं कहता हूँ कि सबसे महत्वपूर्ण सवाल, ये तमाम अंतर्राष्ट्रीय कवायद, उनतीस देश के आ गए, उनपचास देश के आ गए, एक सौ पच्चीस देश के आ गए, इतने राष्ट्राध्यक्ष, उतने प्रधानमंत्री, उतने राष्ट्रपति, ये सब ठीक है, मगर क्या इस देश का आम आदमी, उसकी प्रति व्यक्ति आय बढ़ेगी?
ये ताकत है।
क्या देश की गरीबी दूर होगी? क्या देश की बेरोजगारी दूर होगी? क्या देश की भुखमरी दूर होगी? क्या आम आदमी के जीवन में जो कठिनाइयां हैं, जो संकट है रोजमर्रा का, शिक्षा का, स्वास्थ्य का, बेरोजगारी का, वो दूर होगा? क्या प्रति व्यक्ति आय बढ़ेगी? क्या राष्ट्रीय घरेलू उत्पाद बढ़ेगा? और क्या भारत गरीबी के दुष्चक्र से बाहर आकर एक संपन्न राष्ट्र बन सकेगा? मेरा सवाल यह है कि इस पूरे जी ट्वेंटी की अंतर्राष्ट्रीय कवायद से मैं आम आदमी कहाँ है और आम आदमी को कितना लाभ होगा?
यदि जी ट्वेंटी की कवायद से गरीबी और आम आदमी की तरफ हम देखें तो दो बातें सामने आती हैं। पिछले पाँच सालों के अंदर देश में गरीबी कम होने लगी है, ये अंतर्राष्ट्रीय विश्व बैंक के आंकड़े हैं। जी ट्वेंटी के बाद में निश्चित रूप से गरीबी में और कमी आएगी और जब जी ट्वेंटी के माध्यम से मेक इन इंडिया बढ़ेगा, मेक फॉर The World बढ़ेगा, जब वैश्विक आपूर्ति करने वाला हमारा देश बनेगा, विदेशी निवेश आएंगे, डिजिटल इकोनॉमी हमारी और आगे बढ़ेगी, तो निश्चित रूप से इन सब का फ़ायदा देश के आम आदमी को भी मिलेगा, देश भी आगे बढ़ेगा और आम आदमी भी आगे बढ़ेगा।
बहुत धन्यवाद डॉक्टर जयंतीलाल भंडारी, आपने बहुत सारे मुद्दों को छुआ और हम उम्मीद करते हैं कि जी ट्वेंटी से हम एक विश्व शक्ति तो बने ही हैं, विश्व के नेतृत्वकर्ता भी हम बन गए हैं, विश्व में एक महाशक्ति के रूप में भी हमारी पहचान हो गई है, लेकिन इस सब का फायदा आम आदमी को मिलेगा, गरीबी दूर होगी, बेरोजगारी दूर होगी और प्रति व्यक्ति आय बढ़ के उसकी गरीब आदमी की भी संपन्नता बढ़ेगी, तो ये सोने में सुहागा वाली बात होगी। हम विश्व गुरु तो बन गए हैं, बन जाएंगे, लेकिन साथ ही साथ अगर हम अपने घर में भी संपन्नता, समृद्धि और स्वास्थ्य लेकर आ पाए, शिक्षा लेकर आ पाए, तो शायद ये ऐसी बात होगी कि विश्व गुरु के साथ साथ हम महागुरु भी कहलाएंगे। देखते रहिए Digiana News, खबरों का सिलसिला जारी है, जारी रहेगा। नमस्कार।